Hello everyone, welcome to Gyaan IQ और आपका फिर से मैं स्वागत करती हूँ Gyaan IQ पर। आजकल सबसे पहले तो आप लोगों से अपोलोजाइज़ करना चाहूँगी क्योंकि मैं बहुत बिजी चल रही हूँ गाइस और रेगुलर वीडियोस आपको नहीं दे पा रही हूँ। इसका एक ही रीज़न है कि ड्यूटी चल रही है, मतलब जिन लोगों को नहीं पता है इसलिए मैं बार बार बता रही हूँ कि कभी आपको लगे कि आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब किया है लेकिन कुछ मिल नहीं रहा है, मतलब वो वाली चीज़ें हैं, लेकिन you are free to unsubscribe the channel also. बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि क्योंकि अभी सिचुएशन ऐसी है कि टाइम बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है, इसीलिए टॉपिक्स की वीडियो नहीं बन पा रही है मेरे से, तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि एटलीस्ट क्वेश्चंस किसी से टाइप करा के आपको थोड़ा सा देते ही रहूँ कुछ ना कुछ ऐसा, ताकि आप यूज टू रहें इस लर्निंग प्रोसेस में। ओके, तो आज सीडी का ही एक टॉपिक लिया है मैंने, evaluation and assessment and evaluation कह सकते हैं आप। इसके कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इसकी कुछ बारीकियों को भी डिस्कस कर लेंगे साथ ही साथ, ताकि आप इस टॉपिक के जो है टच में रहें। ठीक है, तो बेसिकली सीडी की क्लास आप कह सकते हैं, चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी की क्लास है and this is an important class for KVS, D triple S B, TET exam, जितने भी जो लोग HTET देने वाले हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, जो UPTET, CTET जो भी देने वाले हैं सबके लिए क्लास इंपॉर्टेंट है। तो I hope कि आपको इससे थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास। ओके, और जब तक थोड़ा ड्यूटी पे हूँ, कोविड ड्यूटी पे हूँ, तब तक ये सीन चलता ही रहेगा कि थोड़ा मतलब अल्टरनेटिव डेज में ही आपको वीडियोस मिलेंगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो टाइम इतना कम है कि हिंदी टाइपिंग भी नहीं हो पा रही है, है ना, तो मतलब कोशिश बस इतनी है कि आपको थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ मटेरियल मिलता रहे। The purpose of evaluation is to, जो Evaluation का पर्पज होता है वो क्या होता है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक टर्म होती है आपकी मूल्यांकन, मूल्यांकन होती है, और दूसरी टर्म होती है आंकलन। ठीक है, इसको हम बोलते हैं Assessment, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं Evaluation। ओके, तो ये दो टर्म होती है हमारे पास, एक Evaluation होती है, एक Assessment होता है। I hope कि आप लोग काफ़ी फेमिलियर होंगे इनसे, है ना, फेमिलियर तो होंगे ही ऑब्वियसली। तो अब यहाँ पर पूछा गया है क्वेश्चन की Evaluation का पर्पस क्या होता है, उसका उद्देश्य क्या होता है। हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए बता रही हूँ हिंदी में। तो कुछ ऑप्शन है आपके सामने, make judgement about quality of something, किसी चीज़ की क्वालिटी के बारे, बारे में जजमेंट करना, एक राय बना देना, है ना, कि ये ही जजमेंट होगा। मतलब जजमेंटल आप कब होते हैं, जब आपके दिमाग में फिक्स हो जाता है कि ठीक है भाई ये चीज़ मैं सोचता हूँ इसके बारे में, इस तरह का जजमेंट। ठीक है, तो यहाँ पे खैर हम स्टडीज से लेंगे कि जैसे कि किसी भी चीज़ की क्वालिटी है उसके बारे में हम जजमेंट कर रहे हैं, वो होता है Evaluation का पर्पस। टू असाइन मार्क और स्कोर टू ए स्टूडेंट, या फिर बच्चे को स्कोर या मार्क असाइन कर देना कि ठीक है तुम्हारे इतने में से इतने नंबर आए, तुम्हारा इतना स्कोर रहा है। या फिर measure the achievement of student, कि बच्चे ने क्या अचीव किया है, इसको मेजर करने के लिए Evaluation होता है। या फिर to test the student in a subject, या फिर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में बच्चे को टेस्ट करने के लिए, है ना। अगर आपको जो भी आंसर लगता है आप मुझे बता दो, और जो मुझे लगता होगा या फिर मेरे को पता है एग्जैक्ट आंसर इसका तो मैं आपको बता दूंगी। ठीक है, और ये सारे क्वेश्चन दीक्षा ट्रेनिंग के अंडर हमने मतलब मैंने किए थे तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रही हूँ। हमारी कुछ इन सर्विस ट्रेनिंग्स होती हैं दीक्षा ऐप के थ्रू, इनके थ्रू, तो उसके क्वेश्चन हैं ये सारे, ठीक है। जो पहले आठ क्वेश्चन है, बाकी दो क्वेश्चन तो इधर उधर से हैं, लेकिन पहले आठ क्वेश्चन आपके दीक्षा ट्रेनिंग के हैं जो पर्टिकुलरली सीबीएसई एनसीईआरटी के द्वारा डेवलप्ड है, इसलिए क्वेश्चन मुझे लगा कि आपको कराने चाहिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन तो बताइए इसका ऑप्शन क्या होगा। देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि make judgement about quality of something, ठीक है। हमारा Evaluation, जब भी हम मूल्यांकन करते हैं ना, यहाँ पर आंकलन की बात नहीं कर रहे हैं, मूल्यांकन की बात कर रहे हैं, इवेलुएट कर रहे हैं, तो हम जजमेंटल हो जाते हैं, हमें जज करना पड़ता है चीज़ों का, क्योंकि जज करने के बाद फिर आपका स्कोप नहीं रह जाता इंप्रूवमेंट का, आपको यहाँ पे जजमेंट देनी होती है। अगर आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड डिक्लेयर कर दिया किसी चीज़ को, ठीक है, सपोज आप डांस कॉम्पिटिशन का जजमेंट कर रहे हैं, आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड डिक्लेयर कर दिया, प्राइज वगैरह मिल गए, उसके बाद आप इस जजमेंट को जो है चेंज नहीं कर सकते हैं। तो हम जजमेंट करते हैं किसी चीज की क्वालिटी का, ठीक है, कि आपकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कैसा रहा, आपने जज किया, बच्चे की अचीवमेंट लेवल कैसा रहा, आपने जज किया यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली जजमेंट होता है, ओके। तो अब यहाँ पर आपको होपफुली देखो असाइन सिर्फ मार्क्स असाइन कर देना है, स्कोर असाइन कर देना, ये सिर्फ Evaluation नहीं होता, उसको आपको एक ब्रॉड टर्म में, एक बड़ी टर्म में देखना होगा। Measure the achievement of students, केवल आपने स्टूडेंट की अचीवमेंट मेजर कर ली कि ठीक है बच्चे ने फर्स्ट रैंक की, फर्स्ट सेकंड रैंक की, थर्ड रैंक हासिल की, यह उसकी अचीवमेंट थी, इसने ये अचीव किया, ये आपने बोल दिया। लेकिन जब यहाँ पर हम बात करें ना ऑप्शन नंबर ए की, तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर क्वालिटी की बात हुई है। Evaluation क्वालिटेटिव भी होता है, क्वांटिटेटिव के साथ साथ वो क्वालिटेटिव भी होता है। देखो यहाँ पर मेजर द अचीवमेंट, आपने मेजरिंग जब आप करेंगे तो वो क्वांटिटेटिव हो जाएगा, लेकिन आपको क्वालिटी भी तो चेक करनी है ना उस चीज की। तो यहाँ पर जजमेंट होता है, बेसिकली हम क्वालिटी एजुकेशन की बात करते हैं, तो Evaluation में भी आप क्वालिटी के बारे में जजमेंट करते हैं, ठीक है। ब्रॉड टर्म में एक इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट है which of the one of the following is a salient feature of the school based assessment. जो भी हमारा स्कूल बेस्ड Assessment होता है, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है एसबीए, आपके पास क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि एसबीए की फुल फॉर्म क्या होती है, ठीक है। तो इसका मेन फीचर क्या होगा इनमें से ये बताना है। टीचर सेंटर्ड एक्टिविटी होती है इसमें, कंटेंट बेस्ड एक्टिविटी होती है, कंपिटेंसी बेस्ड एक्टिविटी होती है, या ड्रिल बेस्ड एक्टिविटीज होती है, ठीक है। यानी कि शिक्षक केंद्रित होती है, कंटेंट यानी कि विषय वस्तु केंद्रित होती है, कंपिटेंसी मतलब दक्षता केंद्रित होती है, दक्षताएं होती है, या फिर ड्रिल, ड्रिल को तो हम हिंदी में शायद ड्रिल ही बोलते हैं, वो एक्टिविटी होती है। अगर आपको आंसर आता है तो करिए, अदरवाइज मैं बताऊंगी। देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये जो स्कूल बेस्ड Assessment होता है उसमें हम क्या करते हैं, देखो स्कूल बेस्ड Assessment में यहाँ पे Assessment है टर्म, ठीक है, आंकलन में, इसमें हम बेसिकली कॉम्पिटेंसीज पर फोकस करते हैं। अगर आप लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो आप लैंग्वेज की कॉम्पिटेंसी क्या होती है, एल एस आर डब्ल्यू तो होती है, साथ ही साथ वोकैब भी होती है, उसके बाद वर्तनी बोलते हैं, वर्तनी भी होती है, आप हैंड राइटिंग होगी, तो ये सारी कॉम्पिटेंसीज होती है, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, ठीक है, वोकेबलरी हो गई, हैंड राइटिंग हो गई, ये सारी आपकी कॉम्पिटेंसीज हैं। तो आप यहाँ पर जो है बच्चे का जो स्कूल बेस्ड Assessment करेंगे कॉम्पिटेंसी पर बेस्ड करेंगे। आप ये नहीं करेंगे कि भाई टीचर सेंटर्ड होना चाहिए, टीचर ने क्या सोचा, या फिर से जो कंटेंट पढ़ा रहे हो, आपने स्टोरी पढ़ाई, आपने ड्रामा पढ़ाया, जो भी है उसके बेस पे कर दोगे, या फिर प्रैक्टिस ड्रिल बेस पे एक्टिविटी होगी उनको, उनको आप Assessment करेंगे। नहीं, यहाँ पे आप बच्चों में दक्षताएँ कितनी डेवलप हुई हैं वो उसका करेंगे। ऐसे अगर ईवीएस की बात करें कॉम्पिटेंसीज की, तो ईवीएस में ऑब्जर्वेशन हो गई, ठीक है, ऑब्जर्वेशन के साथ साथ क्लासिफिकेशन हो गया, इन सब चीजों को आप चेक करेंगे। ये सारी कॉम्पिटेंसीज होती हैं। मैथ्स में आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी होगी, कंप्यूटेशन एबिलिटी हो गई, आपकी नॉलेज अंडरस्टैंडिंग होगी, तो ये सारी कॉम्पिटेंसीज होती हैं जिनको आप जज करते हैं, जज नहीं सॉरी असेस करते हैं। ओके, तो option number C is the correct option. Next है benchmarking students learning is a part of, ठीक है, benchmarking students learning is a part of assessment for learning, assessment of learning, assessment as learning and assessment on learning. अब देखिए आपको ये benchmarking students learning term को समझना होगा। बेंच मार्किंग क्या होता है? देखो बेंच मार्किंग का मतलब होता है एजुकेशन में अगर देखें, जब भी आपके कुछ स्टैंडर्ड्स होते हैं, है ना, कुछ स्टैंडर्ड सेट हैं जिनको आपको अचीव करना है, तो ये आपकी बेंच मार्किंग लर्निंग कहलाएगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं CTET का एग्जाम्पल लेती हूँ, ठीक है, CTET में आपको पता है 150 में से 90 है, ठीक है, ये स्टैंडर्ड सेट है आपका कि आपको 90 मार्क्स लेकर ही आने हैं। अगर आप 90 नहीं लेके आएँगे तो आप फेल हो जाएँगे, ठीक है, तो आपका जजमेंट यहीं से हो जाएगा। अगर आप 90 ले आते हैं तो आप क्लियर कर जाएँगे और अगर 90 से कम रहते हैं तो आप क्लियर नहीं कर पाएँगे, ठीक है। तो ये होती है बेंच मार्किंग लर्निंग, ठीक है। तो बेंच मार्किंग स्टूडेंट्स लर्निंग, तो बच्चों की जो बेंच मार्किंग लर्निंग होती है वो किसका पार्ट होती है, अभी आप बताओ। मैंने आपको एक पर्टिकुलर टर्म बताई है स्टैंडर्ड, तो स्टैंडर्डाइजेशन किसका पार्ट होता है, है ना। देखो Assessment फॉर, फॉर लर्निंग क्या होता है आपका, फॉर्मेटिव Assessment होता है। Assessment of learning summative Assessment होता है। Assessment एज लर्निंग में बेसिकली वहां होता है जब बच्चा खुद अपनी लर्निंग में जो है सेल्फ एक्टिव बनता है, रिफ्लेक्टिव, जनरल, रिफ्लेक्टिव, उससे सोचता है और वो खुद अपनी लर्निंग में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता है, ठीक है, जब वो सेल्फ अवेयर हो जाता है अपनी लर्निंग के बारे में, अपने Assessment के बारे में, तो वो इसमें आता है। ये ऑन लर्निंग तो कुछ होता ही नहीं है। तो अब ये तीन तरह के Assessment होते हैं बेसिकली ब्रॉड टर्म्स में जो हम कहते हैं, तो बताइए। देखो मैंने कहा स्टैंडर्डाइजेशन की बात आ गई और स्टैंडर्डाइजेशन होता है समेटिव Assessment में, यानी कि Assessment ऑफ लर्निंग का पार्ट होता है ये, ठीक है। तो benchmarking students learning is a part of Assessment of learning, okay, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, which one of the following is developed among students through group activities in the classroom. इनमें से कौन सा डेवलप किया जाता है ग्रुप एक्टिविटी के थ्रू क्लासरूम में? The spirit of, uh, is developed through, हाँ यस, ग्रुप एक्टिविटी के थ्रू बेसिकली क्या इसमें डेवलप किया जाता है बच्चों में? Spirit of leadership, feeling of leadership, discipline या फिर कोऑपरेशन, इनमें से आपको बताना है, ठीक है। ध्यान से देखिए क्या है और फिर इसके बाद आंसर करना।
आई होप कि कुछ बच्चे सही आंसर कर रहे होंगे। देखो ग्रुप एक्टिविटीज की बात आ गई ना। ग्रुप एक्टिविटीज में हालांकि बहुत सारी चीजें होती हैं, आपकी लीडरशिप क्वालिटीज भी होती हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से सीखना। बेसिकली जब आप स्टूडेंट्स में ये चीज करते हैं तो आपका मेन मोटिव क्या होता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा कोऑपरेशन, है ना। जब हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं, इंक्लूसिव एजुकेशन का मेन यही है कि आपको बच्चों में कोऑपरेशन और ये वाली स्किल्स डेवलप करनी है, पीयर ट्यूटरिंग और ये सब चीज़ें डेवलप करनी है। जब हम ग्रुप एक्टिविटीज़ कराते हैं ना तो हमारा मेन फोकस लीडरशिप नहीं होता है, ठीक है, हमारा कुछ एक फोकस हो सकता है, लेकिन हमारा सबसे पहला फोकस होगा कि बच्चों में कोऑपरेशन की भावना आए, उन्होंने उनके अंदर कोऑपरेशन स्किल्स या फिर कोलैबोरेटिव स्किल्स जो है वो डेवलप हो, बच्चे एक दूसरे की बातों का सम्मान करना सीखे, एक दूसरे से प्यार करना सीखे कि भाई ठीक है ग्रुप एक्टिविटी है और आप यहाँ पर मिक्स्ड ग्रुपिंग करते हैं, आप सिर्फ दोस्तों दोस्तों का ग्रुप नहीं बनाते हैं, आप चाहते हैं कि एक अगर पांच का ग्रुप है तो हर तरह का बच्चा इसमें शामिल हो, जो स्लो लर्नर है वो भी आए, जो थोड़ा, अ, इंटेलिजेंस जिसका बहुत ज़्यादा है वो भी आए, यहाँ पर टैलेंटेड बच्चे भी आए, गिफ्टेड भी आए, क्रिएटिव भी आए, स्लो लर्नर भी आए, तो आप मिक्स्ड ग्रुपिंग का कंसेप्ट लेकर चलते हैं, ठीक है। तो ग्रुप एक्टिविटीज जो है इनका मेन फोकस होता है कोऑपरेशन पर, ठीक है। डिसिप्लिन तो बच्चा जब ग्रुप एक्टिविटीज में कोऑपरेटिव होता है, वो स्किल सीख जाता है तो डिसिप्लिन भी आ जाता है और लीडरशिप की क्वालिटीज भी आ जाती हैं, ओके। तो that means option number D is the correct option. Next है which one of the following is not a suitable formative assessment task. इनमें से कौन सा सुटेबल फॉर्मेटिव Assessment टास्क नहीं है? देखिए फॉर्मेटिव Assessment मैंने बताया Assessment फॉर लर्निंग है, ये during the teaching learning process होता है, जब आप शिक्षण और अधिगम की प्रक्रिया चल रही होती है उस टाइम आप फॉर्मेटिव Assessment करते हैं और इसमें सुधार की गुंजाइश रहती है, ठीक है। तो कौन सा पार्ट नहीं है? तो ओपन एंडेड क्वेश्चन हो गया, प्रोजेक्ट हो गया, ऑब्जर्वेशन यानी कि निरीक्षण हो गया, या फिर रैंकिंग करना स्टूडेंट्स की। इजी क्वेश्चन, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा option number D, ranking. Ranking नहीं करते हैं हम फॉर्मेटिव Assessment पे। रैंकिंग तो खैर हालांकि अब तो NCF भी कहता है, एनसीईआरटी की जो गाइडलाइंस है वो सब यही कहते हैं कि हमें रैंकिंग तो करनी ही नहीं है बच्चों की, है ना। लेकिन हम ये ज़रूर कहते हैं कि हम जजमेंट ज़रूर करते हैं, हम Evaluation के दौरान वो चीज़ कर लेते हैं, कहीं ना कहीं ये हिडन है एक तरह से होती है रैंकिंग वैसे तो, लेकिन हमें करनी नहीं है ऑन पेपर, ठीक है। तो अब देखो ओपन एंडेड क्वेश्चन भी फॉर्मेटिव Assessment में होते हैं, प्रोजेक्ट भी होते हैं, ऑब्जर्वेशन भी होती है, लेकिन रैंकिंग का हमारा कोई मुद्दा नहीं होता है। वो अगर होता भी है किसी किसी जगह पे वो होना जरूरी भी हो जाता है, जैसे ओलंपियाड हो गया, जो भी हो गया, तो यहाँ पे हम समेटिव Assessment बोलेंगे इसको, ठीक है। तो ये नहीं होगा इसका ऑप्शन, तो यानी कि option number D is the correct option. Next देखते हैं, continuous and comprehensive evaluation is essential for. Continuous और कॉम्प्रिहेंसिव, uh, Evaluation जो है किसके लिए असेंशियल होती है? Fine tuning of test with the teaching, है ना, मतलब टेस्ट और टीचिंग के बीच जो है एक अच्छी सी ट्यूनिंग बनी रहे कि पढ़ाते जाओ टेस्ट लेते जाओ। Diluting the accountability of the board of the education, या फिर करेक्टिंग लेस फ्रीक्वेंट एरर्स, कम एरर्स करो more than the most frequent, मतलब ज्यादा के बजाय कम एरर्स करो आप। Understanding how learning can be observed, recorded and improve upon, और या फिर आप अंडरस्टैंड करो कि लर्निंग कैसे की, इसका निरीक्षण कैसे किया जाए, उसको रिकॉर्ड कैसे किया जाए और उसमें इंप्रूवमेंट कैसे लाया जाए। तो यहाँ पर सी सी ई की बात हो रही है, ठीक है, तो ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए।
देखिए जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, कि हम अंडरस्टैंड करेंगे कि किस तरह से लर्निंग ऑब्जर्व, हम लर्निंग का किस तरह से हम लर्निंग को ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसको रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं और उसमें कैसे इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। कॉन्टिन्यूस का मतलब है कि आप लगातार ये Assessment करेंगे, है ना, रुक के नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है कि साल के शुरू में हो गया साल के एंड में हो गया। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है कि बच्चे की all over development, all over development की बात होती है यहाँ पर, ठीक है। ऑल ओवर डेवलपमेंट और कंटिन्यूअस Evaluation दोनों का अलग-अलग अर्थ है। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है कि ऑल ओवर डेवलपमेंट और कंटिन्यूअस का मतलब है कि लगातार चलेगा ये Assessment, ठीक है। तो यानी कि हम इससे इंप्रूव करेंगे अपनी लर्निंग को बेसिकली। इसमें दो तरीके की चीजें होती हैं, फॉर्मेटिव Assessment और समेटिव Assessment, ठीक है, दोनों ही तरीके की चीजें हैं। तो option number D is the correct option. Next question को देखते हैं। A teacher, um, collects and read the work of the class, then plan and adjust the next class to meet students need he or she is doing. एक टीचर जो है कलेक्ट कर रहा है, रीड कर रहा है वर्क ऑफ द क्लास, जो भी क्लास ने काम किया है उसका काम कलेक्ट करता है और उनको पढ़ता है। Then plan and adjust the next class to meet students need. अब वो प्लान कर रहा है और नेक्स्ट क्लास में कि भाई वो क्या एडजस्टमेंट कर सकता है बच्चों की नीड्स के अकॉर्डिंग, तो ये क्या कर रहा है टीचर बेसिकली, ये आपको बताना है। Assessment ऑफ लर्निंग है, Assessment एज लर्निंग है, Assessment फॉर लर्निंग है, Assessment एट लर्निंग है, ठीक है। तो इजी क्वेश्चन है तो बताइए। देखिए this is the part of formative Assessment, okay. तो फॉर्मेटिव Assessment होता है आपका Assessment फॉर लर्निंग, ठीक है। बेसिकली ये तीन टाइप होती है, Assessment of learning, as learning और फॉर लर्निंग। एट लर्निंग जैसा कुछ भी नहीं होता है और काफी मैं एक्सप्लेन कर ही चुकी हूँ। तो this is the part of Assessment for learning. Next है learning disabilities in mathematics can be assessed most appropriately by which of the following test. जो लर्निंग डिसेबिलिटीज होती हैं, आपको पता है ना, डिस्कैलकुलिया होता है, डिसलेक्सिया होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन हम यहाँ पर मैथ्स की बात करते हैं। जैसे डिस्कैलकुलिया होता है ना, उसमें क्या कैलकुलेशन में गड़बड़ होती है बच्चों के साथ, तो इस तरह की लर्निंग डिसेबिलिटी जो मैथ्स में होती है उनको किस तरह से हम असेस कर सकते हैं, मतलब आप उसका आंकलन किस तरह से कर सकते हैं, कौन से वाले टेस्ट का आप यूज करेंगे, ये क्वेश्चन है। एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, डायग्नोस्टिक टेस्ट होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा या अचीवमेंट टेस्ट होगा। तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number B, diagnostic test, ठीक है। डायग्नोस्टिक टेस्ट जो होता है उसमें बेसिकली आप बच्चे में सुधार की गुंजाइश, देखिए डायग्नोस्टिक टेस्ट का मतलब क्या होता है, डायग्नोज कर रहे हैं आप, प्रॉब्लम को जानने की कोशिश कर रहे हैं पहले कि आखिर प्रॉब्लम क्या रहेगी, बच्चे में क्यों है ये डिसेबिलिटी, क्या कारण है, ठीक है। और मतलब अगर बच्चा कोई एरर कर रहा है, बेसिकली मैथ्स में क्या होता है ना, हम एरर्स पर बहुत फोकस कर रहे हैं, बच्चे किस तरह के एरर कर रहे हैं, इससे ये हम ये पता लगाते हैं कि उनके लर्निंग का प्रोसेस क्या है। और जब एरर को हम समझ जाते हैं, एज अ टीचर आप समझ जाते हैं, कोई स्पेशल एजुकेटर भी उस चीज को समझ रहा है, तो धीरे धीरे आप लर्निंग डिसेबिलिटी तक पहुंच जाते हैं। यानी कि जो लर्निंग डिसेबिलिटी है आप उसको असेस करना भी स्टार्ट कर देते हैं। तो ये आप डायग्नोस्टिक टेस्टिंग के थ्रू ही करते हैं। डायग्नोसिस होता है बच्चे का अच्छी तरह से, उसके काम का डायग्नोसिस होता है, उसके बाद जो है आप ये तय कर सकते हैं कि बच्चों को कौन सी लर्निंग डिसेबिलिटी है और किस तरह से आप उस चीज को ठीक कर सकते हैं।
नेक्स्ट है a purposeful collection of student work that demonstrate their effort progress and achievement in a given area is called तो एक पर्पसफुल कलेक्शन जो एक पर्पस से किया जाता है बच्चे के काम का, वो उसके एफर्ट्स को दिखाता है, उसकी प्रोग्रेस को दिखाता है, उसकी अचीवमेंट को दिखाता है। तो ये क्या होता है, क्या कहलाता है, ये आपको बताना है। Anecdotal records checklist rating scale या फिर पोर्टफोलियो है ना? ये सारी चीजें आपने पढ़ी होंगी। देखिए एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स तो क्या होते हैं, किसी एक इवेंट का एक रिकॉर्ड होता है जो आप इंसिडेंट को आप रिकॉर्ड कर लेते हैं बच्चे को, है ना, उसको ऑब्जर्व करते हुए वो होता है। चेकलिस्ट, आप चेकलिस्ट बना रहे हैं कि ठीक है ये चीज़ है, ये नहीं है, ये है आपके अंदर, आप ऐसा सोचते हैं, ये एक चेकलिस्ट होती है। चेकलिस्ट किसी भी तरीके की हो सकती है। आप जैसे घर में बेसिकली राशन के सामान की चेकलिस्ट करते हैं, इसी तरह से बच्चे के काम की भी आप चेकलिस्ट रखते हैं। फिर रेटिंग स्केल होती है, इसमें पाँच चार तीन दो एक इस तरह से स्केलिंग होती है। अगर बच्चा एवरेज है तो इसमें पहले से आप क्राइटेरिया सेट करके रखते हैं कि एवरेज वाले को दो पॉइंट मिलेंगे, एक आउटस्टैंडिंग वाले को पाँच मिलेंगे, गुड वाले को थ्री मिलेंगे, वेरी गुड को फोर मिलेंगे और वन मतलब लो अचीवर्स को वन मिलेगा। इस तरह से रेटिंग स्केल्स होती है। और पोर्टफोलियो होता है कलेक्शन ऑफ स्टूडेंट्स वर्क। इसमें बच्चे के असाइनमेंट हो गए, बच्चे का होमवर्क कॉपी हो गई, बच्चे के एक्टिविटी शीट्स हो गई, सब कुछ इस पोर्टफोलियो में होता है जो भी बच्चा साल भर काम करता है। तो this is the purposeful collection of students work. Okay, तो option number D is the correct option. Next देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, Assessment is, Assessment क्या है? जजमेंटल है, प्रोडक्ट ओरिएंटेड है, या फिर प्रोसेस ओरिएंटेड है, या फिर both product and process oriented, ये बताना है आपको। तो ये भी आसान क्वेश्चन है। देखिए Assessment यहाँ पर आंकलन की बात हो रही है, तो आंकलन जो होता है वो जजमेंटल नहीं होता है, ठीक है। अगर Evaluation होता तो हम कह सकते हो जजमेंट था। प्रोडक्ट ओरिएंटेड भी नहीं होता है, ये होता है आपका प्रोसेस ओरिएंटेड। आपका फोकस Assessment में प्रोसेस पर होता है कि प्रोसेस कैसा चल रहा है। जो आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस होता है उसमें सुधार की गुंजाइश भी होती है। यहाँ पर आप उस प्रोसेस को खुद चेक करते हैं, उसमें सुधार की पूरी गुंजाइश होती है, तो आप रेमेडियल टीचिंग करते हैं, डायग्नोस्टिक टेस्टिंग करते हैं। तो ये जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस होता है इसमें सुधार के लिए होता है Assessment बेसिकली, ठीक है। तो option number C is the correct option. So guys this was the video for today. I hope कि आपको पसंद आई होगी। इन क्वेश्चंस के थ्रू आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिफिकेशंस भी हुई होगी और आपकी प्रैक्टिस भी अच्छी हुई होगी। एंड आपको अल्टरनेटिव डेज में वीडियोस जो हैं वो मिलती रहेंगी। एक दिन गैप आ जाएगा क्योंकि मैंने आपको बताई कि रीज़न क्या है। एंड आई होप कि आप इस चीज़ को माइंड नहीं करेंगे। And thank you for watching Gyaan IQ.